हेलो नमस्कार दोस्तों, थर्टी मिनट जीएस में आपका हार्दिक स्वागत है। चैनल पर नए चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। पिछले वीडियो में हम देख रहे थे भारत में शामिल विशिष्ट आर्द्र भूमियों के बारे में हम लोगों ने चर्चा की थी। कुछ प्रॉब्लम के कारण वीडियो अटक गया था तो फिर हमने आगे इसके शुरू ये वीडियो मैंने आपको बता दिया है, जाके पिछले वीडियो में देख सकते हैं। अब इनकी करते हैं थोड़ी सी विस्तृत चर्चा। तमिलनाडु की बात हो रही थी, तमिलनाडु में तेरह आर्द्र भूमि थी और हमने आपको बताया था कि इन तेरह में से जो आर्द्र भूमि है मैक्सिमम इनकी मानव निर्मित। तो करीकली पक्षी अभ्यारण्य की बात कर रहे थे तो इनकी स्थापना करीकली की उन्नीस सौ बहत्तर में हुई थी और ये मानव निर्मित आर्द्र भूमि है। यहाँ पर महत्वपूर्ण प्रजातियाँ oriental darter, spot billed pelican, जंगली बिल्ली, बोनट मकाक, सियार और अजगर। बोनट मकाक याद रख लेना, स्पॉट बिल्ड पेलिकन याद रख लेना। इसके बाद आगे बात करते हैं पल्लीकरणई मार्स रिजर्व के बारे में। तो पल्लीकरणई और पिचवारम है, ये दोनों प्राकृतिक आर्द्र भूमि है। तो पल्लीकरणई प्राकृतिक आर्द्र भूमि है, ये ताजे जल की कक्षभूमि और आंशिक रूप से लवणयुक्त आर्द्र भूमि से युक्त है। ये चेन्नई और चेंगलपट्टू जिलों के लिए एक्वेटिक बफर के रूप में कार्य करता है। यहाँ पर रसेल वाइपर सांप, glossy ibis, grey headed lapwing, तीतर जैसी पूंछ वाला जल कपोत यानी कि पीजेंट टेल्ड जैकेना इंपॉर्टेंट है, ये पाया जाता है पल्लीकरनई मार्स रिजर्व में। इसके बाद बात करते हैं पिचवरम मैंग्रोव की। तो ये प्राकृतिक आर्द्रभूमि बता चुके भारत के सबसे बड़े मैंग्रोव पारितंत्रों में से एक है, सबसे बड़ा नहीं है, सबसे बड़े पारितंत्रों में से एक है। यह वेल्लार और कोल्लीडम याद रख लेना, वेल्लार और कोल्लीडम, वेल्लार और कोल्लीडम नदियों के ज्वार नदमों पर पाया जाता है पिचवरम, वेल्लार कोल्लीडम। और यह वेलंचली और स्वैम्प फॉरेस्ट, स्वैम्प फॉरेस्ट मतलब दलदली वन का पर्यावास है। वेलंचली लिटोरल, लिटोरल ठीक है, लिटोरल जो आपको एनवायरनमेंट इकोलॉजी पढ़े होंगे तो जानते होंगे लिटोरल क्या है, और स्वैम्प फॉरेस्ट। और यह मुख्य रूप से सफ़ेद झींगे और टाइगर झींगे सहित व्यावसायिक रूप से महत्वपूर्ण झींगों का महत्वपूर्ण पर्यावास स्थल है। महत्वपूर्ण प्रजातियां राइजोफोरा अन्नामलाया जो मैंग्रोव की प्राकृतिक संकर प्रजाति, इसके अलावा white billed heron, spoon billed sand piper, spotted greenskunk, olive ridley कछुआ। इसके बाद बात करते हैं कुंथलकुलम पक्षी अभ्यारण्य के बारे में। तो यह मानव निर्मित है, सिंचाई के लिए उपयोग होने वाला तालाब है, आगे हमने बता दिया। यह प्रवासी पक्षियों के लिए सेंट्रल एशियन फ्लाईवे में स्थित एक महत्वपूर्ण पक्षी और जैव विविधता क्षेत्र है। महत्वपूर्ण प्रजातियां Indian pond heron, Eurasian wigeon, spot billed pelican, oriental darter और नॉर्दर्न पिंटेल आदि यहाँ पे प्रमुख हैं।
ये जो मतलब ऐसे नीचे वाला हिस्सा है ना दक्षिण का, ये वाला हिस्सा, तो यहाँ पर प्रवासी पक्षी, और ये देखिए यहाँ पर ऐसा पूरा हिस्सा है, तो यहाँ से प्रवासी पक्षी यहाँ से जाते हैं दक्षिण पूर्वी एशिया में। तो ये वाला जो पोर्शन है, ये जो पोर्शन है ये इस पे पड़ता है ना ये, तो ये सेंट्रल एशियन फ्लाईवे प्रवासी पक्षियों का जो है उसमें महत्वपूर्ण पक्षी और जैव विविधता क्षेत्र है कुंथनकुलम पक्षी अभ्यारण्य। मन्नार की खाड़ी बायोस्फीयर रिजर्व डुगोंग के लिए जाना जाता है, इंपॉर्टेंट है, याद रख लेना। मन्नार नाम याद करते ही डुगोंग याद रख लेना। और यह प्राकृतिक आर्द्रभूमि है। यह दक्षिण एशिया, दक्षिण पूर्व एशिया का पहला समुद्री बायोस्फीयर रिजर्व, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसे मरीन नेशनल पार्क, आईबीए और यूनेस्को बायोस्फीयर रिजर्व के रूप में वर्गीकृत किया गया है। मारा केयर यहाँ के स्थानीय समुदाय, कौन से? मारा केयर, मारा केयर यहाँ के स्थानीय समुदाय हैं। मन्नार से मारा, मारा मारा, ठीक है, माँ और रा ये है तो मारा केयर। और महत्वपूर्ण प्रजातियां डुगोंग, डुगोंग शाकाहारी होता है, ठीक है, और इसको समुद्री गाय भी कहते हैं। Whale shark, green sea turtle, hawksbill turtle, Indo Pacific humpback dolphin आदि भी यहाँ पर पाए जाते हैं। फिर आगे बढ़ते हैं तो मन्नार की खाड़ी प्राकृतिक आर्द्रभूमि है। इसके बाद बात करते हैं वेम्बनूर आर्द्रभूमि परिसर की। यह भी मानव निर्मित आर्द्रभूमि है। यह महत्वपूर्ण पक्षी और जैव विविधता क्षेत्र आईबीए का एक हिस्सा है। माना जाता है कि यहाँ मौजूद सिंचाई के तालाब के निर्माण पांड्य राजा वीर नारायण के शासनकाल में हुआ होगा और इस तालाब और थेराकल नहर को सिंचाई के उद्देश्य से पजियार नदी से जल प्राप्त हेतु डिजाइन किया गया हो। कौन सी नदी? पजियार नदी। वेम्बनूर आर्द्रभूमि परिसर की बात हो रही। महत्वपूर्ण प्रजातियों की बात करें तो यहाँ पर पाई जाती है Indian river tern, spotted greenshank, garganey, grey pelican. पादप प्रजातियों में पाया जाता है इंड्रोट्रिस्टिका रामोसिसिमा, सिट्रोकोकम लॉन्गिप्स, ये प्रजातियाँ यहाँ पे पाई जाती है। इसके अलावा वेलोड पक्षी अभ्यारण्य, वेलोर नहीं है वेलोड है, मानव निर्मित आर्द्रभूमि है। यह प्रवासी पक्षियों के सेंट्रल एशिया फ्लाईवे में स्थित है। वेलोड भी सेंट्रल एशियन फ्लाईवे में स्थित है। महत्वपूर्ण प्रजातियां Indian river tern, oriental darter, painted stork. पादपों प्रजातियों में कौन कौन सा है? कैरेसिका पेडाटा, टेफ्रोसिया पुरपुरिया, कामिलना तिरंगा, ठीक है। अब बात करते हैं वेदन थंगल की। वेदन थंगल, वेदन थंगल बहुत इंपॉर्टेंट है। तो वेदन थंगल पक्षी अभ्यारण्य की बात करें, मानव निर्मित है। ये वेदन थंगल गांव में सिंचाई हेतु उपयोग होने वाला एक छोटा सा तालाब हुआ करता, छोटा था नहीं मतलब तालाब हुआ करता था। यह एक महत्वपूर्ण पक्षी और जैव विविधता क्षेत्र है। यह भारत के सबसे पुराने पक्षी संरक्षित क्षेत्रों में से एक है। और यहाँ पर प्रजातियां black headed ibis.
Eurasian spoonbill, black crown night heron और पेंटेड स्टॉर्क आदि। अगर आपके पास टाइम है तो जो मैं नाम बता रहा हूँ आप ये सर्च कर लेना, ये पक्षी है, जलीय जीव है या जंतु है, ठीक है, ये आप याद कर लेना, या स्तनपायी है, ये आप चेक कर लेना। उदय मार्तंडपुरम पक्षी अभ्यारण्य मानव निर्मित ये भी है, सिंचाई तो तालाब होगा। यह भू क्षेत्र, इसके दक्षिणी भाग में आंशिक रूप से कोरियार नदी बहती है, कोरियार नदी बहती है। महत्वपूर्ण प्रजातियां oriental darter, black headed ibis, Eurasian wigeon, northern pintail, ठीक है, ये याद कर लेना। Oriental darter, black headed ibis ये हैं क्या, पक्षी हैं जी, जलीय जीव हैं, ये आप चेक कर लेना। चित्रागुंडी पक्षी अभ्यारण्य यह भी मानव निर्मित है। अर्धचंद्राकार चित्र बना हुआ है, अर्धचंद्राकार, जो सामुदायिक तालाब के तटबंध के भीतर स्थित है। यह उन्नीस सौ नवासी से एक संरक्षित क्षेत्र है और इसे पक्षी अभ्यारण्य घोषित किया गया। तमिलनाडु वन विभाग के अधिकार क्षेत्र में आता है। Spot billed pelican, little egret, grey heron, large egret, open billed stork, purple heron, pond heron. तो आपको सर्च करना है कि हेरॉन क्या होते, ठीक है, सिर्फ इतना, ज़्यादा नहीं। पक्षी है, जीव है, जलीय जीव है, ये याद कर लेना। बता तो मैं भी दूंगा लेकिन थोड़ी मेहनत आप भी करिए। इसके बाद सुचिंद्रम थेरूर वेटलैंड कॉम्प्लेक्स, ये भी मानव निर्मित है। ये सुचिंद्रम थेरूर मनाकुंडे कंजर्वेशन रिजर्व का हिस्सा है। इसमें एक मानव निर्मित बारहमासी अंतःस्थलीय तालाब है। महत्वपूर्ण पक्षी क्षेत्र घोषित किया गया है। यह प्रवासी पक्षियों के मध्य एशियाई उड़ान मार्ग के दक्षिणी सिरे पर स्थित है। महत्वपूर्ण प्रजातियां इंडियन कॉर्मोरेंट और स्पॉट बिल्ड डक, ये तो पता चल गया, कॉर्मोरेंट सर्च करें। इसके बाद वुदुबूर पक्षी अभ्यारण्य मानव निर्मित है, तंजौर से 25 किलोमीटर दूर है और महत्वपूर्ण प्रजातियां इंडियन पॉन्ड हेरॉन और यूरेशियन विजन, उत्तरी पिंटेल और गार्गेनी। गार्गेनी भी देख लेना कि ये क्या है। आगे बढ़ते हैं, कांजीन कुलम पक्षी अभ्यारण्य, यह भी मानव निर्मित है। मैंने क्या कहा, तमिलनाडु में मैक्सिमम मानव निर्मित है। मन्नार की खाड़ी छोड़ दो और दो और पराम्बिकुलम, ठीक है। तो उन्नीस सौ उन्यासी में इसे एक संरक्षित क्षेत्र घोषित किया गया, किसे, कांजीरन कुलम को। यह एक महत्वपूर्ण पक्षी और जैव विविधता क्षेत्र है, आईबीए, ठीक है। आगे बात करें, यहाँ पे प्रजातियां पाई जाएंगी। बबूल के वृक्ष होंगे, पेंटेड स्टॉर्क होगा, व्हाइट आइबिस होगा, ब्लैक आइबिस होगा, लिटिल इग्रेट होगा, ग्रेट इग्रेट होगा। वनों के पक्षी यानी बी ईटर्स होंगे, बुलबुल होगी, कोयला होगा, मैना होगी और बारबेट्स होगी, कोयल सॉरी कोयल और मैना।
मध्य प्रदेश की बात करें तो सांख्य सागर, मध्य प्रदेश में जो तीनों ऐड करी गई हैं ये तीनों मानव निर्मित हैं, तो याद रख लेना। साख्य सागर लिखा है, कई जगह सांख्य सागर है, तो साख्य सागर सांख्य सागर मानव निर्मित आर्द्रभूमि है और 1918 में महाराजा सिंधिया के शासनकाल में मनियार नदी पर बांध बनाए जाने के कारण, याद रख लेना, मनियार नदी पर बांध बनाए जाने के कारण साख्य सागर आर्द्रभूमि का निर्माण हुआ और यह जलाशय माधव राष्ट्रीय उद्यान में स्थित है। यह ओपन वाटर दलदल भूखंड के साथ साथ वृक्षारोपण वाले छोटे कृषि भूखंड भी इसमें शामिल हैं। इधर मगर क्रोकोडाइल ज़्यादा पाए जाते हैं। तो मनियार, माधव और सांख्य सागर, ठीक है। सिरपुर आर्द्रभूमि यह मानव निर्मित है। इसका निर्माण इंदौर के होलकर शासकों द्वारा कराया गया। यह पिछले दो शताब्दियों से मौजूद है और लगभग प्राकृतिक विशेषताओं को बनाए हुए। महत्वपूर्ण प्रजातियों की बात करें तो common pochard, Egyptian vulture, Indian river tern आदि यहाँ पाए जाते हैं। फिर बात करें यशवंत सागर की। यशवंत सागर मानव निर्मित आर्द्रभूमि है और यशवंत सिन्हा साहब बहुत गंभीर रहते थे, तो गंभीर नदी पर बने बांध पर निर्मित जलाशय है। यह इंदौर क्षेत्र में स्थित दो महत्वपूर्ण पक्षी और जैव विविधता क्षेत्र में से एक है। साथ ही यह मध्य प्रदेश के मालवा क्षेत्र के सबसे महत्वपूर्ण पक्षी स्थलों में से भी एक। इसका उपयोग मुख्य रूप से इंदौर शहर की जलापूर्ति के लिए किया जाता है। महत्वपूर्ण प्रजातियां सारस, क्रेन आदि। आगे बात करेंगे उड़ीसा की। चलिए आगे बात करते हैं उड़ीसा की। एक सेकंड का वेट करिए। तो उड़ीसा में सतकोसिया गॉर्ज, ठीक है, यह एक प्राकृतिक आर्द्रभूमि है। 1976 में सतकोसिया गॉर्ज को एक वन्यजीव अभ्यारण्य के रूप में स्थापित किया गया था। 2007 में इसे सतकोसिया टाइगर रिजर्व भी घोषित। इसके दो निकटवर्ती वन्यजीव अभ्यारण्य सतकोसिया गॉर्ज अभ्यारण्य और बैसीपिल्ली अभ्यारण्य शामिल है। यह महानदी नदी के गॉर्ज के साथ विस्तृत है। दक्कन प्रायद्वीप और पूर्वी घाट के संगम स्थल पर नदियां, दलदल और सदाबहार वन मौजूद। यहाँ पर महत्वपूर्ण प्रजातियों की बात करें, पौधों में, पादप में बात करें, आसन, हौरा, सैमल, सैमल याद रख लेना जिसकी वजह से एक सिमलीपाल नाम पड़ा था। इसके अलावा भारतीय कांटेदार बांस, कलकत्ता बांस पाए जाते हैं। प्राणी जगत में red crowned roofed turtle, Indian narrow headed soft shell turtle, बाघ, ब्लैक बेल्ड टर्न आदि भी पाए जाते हैं। टर्टल ज़्यादा होगा। अंशुपा झील प्राकृतिक आर्द्र भूमि है, महानदी की एक गोखुर झील। गोखुर झील जानते हैं, जैसे मान लीजिए नदी इस तरह से बहती थी, ठीक है, इस तरह से मान लीजिए नदी, सॉरी, मान लीजिए इस तरह से एक नदी बह रही है।
तो घूम फिर के ये नदी बह रही थी। अब क्या हुआ, नदी हो गई बाद में ये सीधी ऐसी, और ये हो गया ब्लॉक, यहाँ पर मिट्टी आ गई, यहाँ पे मिट्टी, ये गाय के खुर जैसी संरचना हो गई ना, और गोल, तो ये हो गया गोखुर, महानदी की गोखुर झील है अंशुपा झील। और महत्वपूर्ण प्रजातियां Rhynchops albicollis, Sterna acuticauda, Sterna aurantia, Clarias मगर, साइप्रिनस स्कॉर्पियो और वोल्गो एटू आदि पाए जाते हैं। हीराकुंड, सबसे आपने नाम सुना होगा हीराकुंड बांध योजना, तो ये मानव निर्मित आर्द्रभूमि, इसमें कोई दो राहें नहीं है। और उड़ीसा में महानदी पर उन्नीस सौ सत्तावन में बनकर तैयार हुआ सबसे लंबा अर्थफिल बांध, ठीक है, हीराकुंड जलाशय, ये तो हमें पता है, शुरू से मालूम है। इसके बाद बात करें हीराकुंड सालाना 480 मीट्रिक टन मछली, 300 मेगावाट जल विद्युत, चार लाख छत्तीस हज़ार हेक्टेयर क्षेत्र के सिंचाई का स्रोत। फैक्ट याद नहीं रखना है, बस एक बताने के लिए। महत्वपूर्ण प्रजातियां common coot, lesser whisking duck, great crested grebe, red headed pochard आदि। जितना भी हेडेड करके है ना, मैक्सिमम पक्षी आपको मिले, ठीक है। अब बात करें टम्पारा झील, तो यह प्राकृतिक आर्द्रभूमि है, गंजम जिले में उड़ीसा की सबसे प्रमुख ताजे पानी की झीलों में से एक है। यहाँ का अवतल बेसिन आसपास के जलग्रहण क्षेत्र से बहाकर आए वर्षा के जल के साथ धीरे धीरे भर गया और इसे अंग्रेजों द्वारा टैम्प कहा जाने लगा। टैम्प से टेम्परा और से तम्पारा झील कहा जाने लगा। महत्वपूर्ण प्रजातियां हैं Cyprinus carpio, common pochard, river tern आदि पाए जाते हैं। अब बात करें अपना फेवरेट जगह जम्मू कश्मीर के बारे में। जम्मू कश्मीर पे चलते हैं। इसमें पाई जाती है हाईगम, हाईगम आर्द्रभूमि संरक्षण रिजर्व। हाईगम जो है वो प्राकृतिक आर्द्रभूमि, कैसी आर्द्रभूमि है? हाईगम प्राकृतिक आर्द्रभूमि है झेलम नदी बेसिन में। इसे महत्वपूर्ण पक्षी और जैव विविधता क्षेत्र, ठीक है, आईबीए के रूप में मान्यता प्राप्त है हाईगम आर्द्रभूमि।
अत्यधिक गाद यानी कि सिल्ट जमा होने के कारण हाईगम आर्द्रभूमि अपनी आर्द्रभूमि संबंधी विशेषताओं को काफ़ी हद तक खो दिया है और कई जगह पर यह स्थलीय भूभाग में बदल गई है। महत्वपूर्ण प्रजातियां red crested pochards, white eyed pochards, common teal coots, grey lags आदि पाए जाते हैं। इसके अलावा सॉलबुग वेटलैंड कंजर्वेशन रिजर्व ये भी जम्मू कश्मीर में है, यह प्राकृतिक आर्द्रभूमि है जम्मू और कश्मीर के श्रीनगर जिले में स्थित है। इस क्षेत्र में फ्रागमाइट्स कम्युनिस और टाइफा अंगुस्ताता व्यापक प्रा, प्राकृतिक पर्यावास प्रदान करते हैं। साथ ही इस क्षेत्र में खुले जल पर निम्फिया कैंडिडा और एन स्टेलेटा प्रचुर मात्रा में वृद्धि करते हैं। महत्वपूर्ण प्रजातियों की बात कर लें, ये तो ज्ञान की फालतू की बात हो गई। तो राजहंस, bargis, white heeled duck, shoveler, red crested pochard, white eyed pochard, common teal, pintail और मैलर्ड आदि यहाँ पर मिलते हैं आपके सॉलबुग वेटलैंड में, जो कि जम्मू कश्मीर में स्थित है और श्रीनगर जिले। चलिए आगे बढ़ते हैं, महाराष्ट्र, महाराष्ट्र की ओर बढ़ते हैं, फिर कर्नाटक में आएंगे। तो महाराष्ट्र में है ठाणे क्रीक। ठाणे क्रीक प्राकृतिक आर्द्रभूमि है। ये ठाणे क्रीक फ्लेमिंगो एक पक्षी होता है, पक्षी अभ्यारण्य भी घोषित किया गया है। यह प्र, प्रवासी पक्षियों के मध्य एशियाई उड़ान स्थल का महत्वपूर्ण मार्ग है। इसे महत्वपूर्ण पक्षी और जैव विविधता क्षेत्र आईबीए के रूप में वर्गीकृत किया गया है। और यहाँ लगभग 20 परसेंट मैंग्रोव प्रजातियाँ और फ्लेमिंगो पाए जाते हैं। और क्रीक में ताज़े जल की आपूर्ति के कई स्रोत हैं, जिनमें ठाणे में उल्लास से रहता है आदमी, तो याद रख लेना उल्हास नदी सबसे बड़ी नदी है, उल्हास, ठीक है। इसके बाद कर्नाटक की बात करें तो रंगनाथिट्टू पक्षी अभ्यारण्य की बात करें, यह भी आईबीए के रूप में वर्गीकृत है। कावेरी नदी का भाग है रंगनाथिट्टू और प्राकृतिक आर्द्रभूमि। महत्वपूर्ण प्रजातियों की बात करें तो यहाँ पर मगर, क्रोकोडाइल, स्मूथ कोटेड ऊद बिलाव, हम्पबैक महासीर, चित्तीदार सारस, spot billed pelican, black headed ibis भी पाए जाते हैं रंगनाथिट्टू अभ्यारण्य में। अब आते हैं मिजोरम की तरफ। मिजोरम में।
पाला आर्द्र भूमि है, प्राकृतिक है, मिजोरम की सबसे बड़ी प्राकृतिक आर्द्र भूमि है। स्थानीय मारा जनजाति के लोग इसे श्रद्धा से देखते हैं। उल्टा क्वेश्चन भी पूछ, मारा जनजाति तो मिजोरम से है। महत्वपूर्ण प्रजातियां सांबर हिरण, जंगली सुअर, बार्किंग हियर हिरण, बुलॉक गिब्बन, बड़ा बंदर, स्लो लॉरेंस इंपॉर्टेंट है स्लो लॉरेंस। के अलावा elongated turtle, Asian brown turtle, black soft soft sea turtle भी पाए जाते हैं। नंदा गोवा से हमने आपको बता दिया था, प्राकृतिक आर्द्र भूमि, इसमें ताजे जल का मौसमी दलदल भी शामिल है। यह दलदल जुआरी, गोवा में जाता कौन है? नंगे और जुआरी, तो नंदा नदी, नंदा झील है गोवा में, और जुआरी तो होते ही हैं जुआ खेलने वाले की। जुआरी नदी के सहायक नदी किनारे स्थित है। प्रमुख प्रजातियां black headed ibis, fire tailed swallow और कॉमन किंगफिशर आदि यहाँ पाए जाते हैं। रामसर से संबंधित यहाँ पर होती आपकी कहानी समाप्त। चलिए यहाँ पर इस वीडियो को करेंगे समाप्त। PDF van daroga वाली चाहिए तो H E R E I M at the rate email dot com पर आप हम मेल करके Screenshot भेज प्राप्त कर सकते हैं। आगे के वीडियो में वीडियो कितने शामिल हो गए, फिर पांच वीडियो, आज के आज मैं आठ वीडियो डालूंगा, चेक कर लेना प्लेलिस्ट। और किसी भी एग्जाम के लिए, सबके लिए ना भाई, आप इसको पढ़ सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए।